हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Mohammad Qaiser और आप देख रहे हैं Study Channel. UPTET 2021 Result को लेकर बहुत सारे छात्र सवाल पूछ रहे हैं कि कब तक ये रिजल्ट आएगा। तो दोस्तों, रिजल्ट होली के आसपास आने की उम्मीदें थी, लेकिन रिजल्ट में अब डिले हो गया है। चुनावों की वजह से रिजल्ट में पहले डिले हुआ था। तेईस जनवरी को एग्जाम हुआ था, पच्चीस फरवरी को इसका रिजल्ट आने वाला था, लेकिन आचार संहिता की वजह से रिजल्ट जारी नहीं हुआ। जैसे ही चुनाव के नतीजे आए दस मार्च को, ग्यारह मार्च को ही पीएनपी ने रिजल्ट जारी करने की परमिशन मांगी और मैंने आपको सूचना भी दी थी कि एक लेटर भेज दिया गया है पीएनपी के द्वारा लखनऊ, और जैसे ही अनुमति मिलती है शासन की तरफ से रिजल्ट इसका जारी हो जाएगा। लेकिन दोस्तों, अभी तक रिजल्ट जारी नहीं हुआ था और बहुत सारे छात्रों ने इसके संबंध में कंप्लेन दर्ज कराई थी कि बेसिक शिक्षा परिषद स्पष्ट करे और कब तक इसका रिजल्ट जारी करेगा। तो देख सकते हैं जवाब इसका आया है कि ग्यारह मार्च को जो प्रस्ताव भेजा गया था पीएनपी के द्वारा उसे निरस्त कर दिया गया है आज सोलह मार्च को। तो रिजल्ट अभी नहीं आने वाला है और फिर से नया प्रस्ताव भेजने के लिए कहा गया है पीएनपी से। तो अब एक बार फिर से नया प्रस्ताव इनके द्वारा भेजा जाएगा। तो अब तो होली के बाद ही कुछ होना है, प्रस्ताव वगैरह भेजा जाएगा और उसके बाद कहीं जाकर रिजल्ट आएगा। तो मानकर चलें कि कम से कम पच्चीस फरवरी या इसके बाद ही अब आपका रिजल्ट आ पाएगा। तो अभी हाल फिलहाल में एक दो दिनों में, तीन दिनों में रिजल्ट नहीं आने वाला है। तो काफ़ी छात्रों को इसको लेकर धक्का लगा है क्योंकि उम्मीदें थी कि एक दो दिन में रिजल्ट आ जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं हो पाया। थोड़ा सा इंतज़ार आपको और करना पड़ेगा, थोड़ा सा धैर्य बनाए रखें और बहुत ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है UPTET Result को लेकर, क्योंकि अभी हाल फिलहाल में तुरंत तो कोई भर्ती आने जा नहीं रही है। तो यूपीटेट का एग्ज़ाम आपने दे ही दिया है, अब आप आगे की तैयारी करते रहिए। साथ ही साथ किसी भी कारण से इस बार का यदि आपका यूपीटेट नहीं निकल पा रहा है या कोई भी दिक्कत हो गई थी, आप एग्ज़ाम नहीं दे पाए, तो एक सीटेट की परीक्षा भी जुलाई में देखने को मिल सकती है, जैसी जानकारी निकल कर आ रही है। तो शिक्षक भर्ती से पहले आपको सीटेट की परीक्षा देने का भी मौका मिलेगा। उत्तर प्रदेश में यूपीटेट के साथ सीटेट भी मान्य होता है। सत्रह हज़ार शिक्षक भर्ती की चर्चाएं हो रही हैं उत्तर प्रदेश में, हो सकता है ये भर्ती इसी साल देखने को मिले, लेकिन उससे पहले सीटेट आपको देने को मिल जाएगा। जुलाई में सीटेट हो जाएगा, उसके बाद ही भर्ती आनी होगी तो आएगी। तो इसको लेकर भी आपको परेशान नहीं होना है। साथ ही साथ यूपीटेट में कॉमन नंबर की बात करें तो दो नंबर यहाँ पर आपको कॉमन मिल सकता है, दो से तीन। वैसे तो चार से पाँच आराम से मिल जाते। बहुत सारे सवालों में यहाँ पर कन्फ्यूज़न है, बहुत सारे विवादित सवाल हैं, दो हज़ार सत्रह के बहुत सारे सवाल रिपीटेड हैं, सारा मामला आपको पता ही है। लेकिन पीएनपी का ये रिकॉर्ड रहा है, दो नंबर तीन नंबर से ज़्यादा इन्होंने कभी दिया नहीं है। तो ऐसा ही वो इस बार भी करने वाले हैं। बाकी इस मामले में आगे और भी कोई अपडेट और जानकारी निकल कर आएगी तो आपको सूचना दिया जाएगा। फिलहाल रिजल्ट को लेकर आप लोग धैर्य बनाए रखें, वीडियो को लाइक और शेयर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिए ताकि आपको इसी तरह की सभी लेटेस्ट और ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। Thanks for watching.